अगर डिनर में कुछ अलग खाने का मन करे, pav bhaji किसे नहीं पसंद? अगर pav bhaji खाने का मन करे ना, झटपट 10 मिनट में बनाई इतनी टेस्टी pav bhaji, वो भी कुकर में। पाव बहुत परफेक्टली सेका हुआ है। थोड़ा सा नींबू निचोड़ने के बाद पाव के साथ, बटर के साथ, भाजी के साथ और प्याज का मज़ा कुछ अलग ही होता है। तो ज़रूर इसे ट्राई करना और मुझे बताना इसका टेस्ट कैसा लगा। तो चलिए शुरू करते हैं इसका प्रिपरेशन। पहले हम लेंगे कुकर। कुकर में मैं यहाँ पर ले रही हूँ कुछ सब्जियाँ। मैं यहाँ पर आलू, गाजर, ग्रीन मटर, शिमला मिर्च, थोड़ा सा ग्रीन चिली और चॉप किया हुआ गार्लिक और जिंजर और बीन्स भी ले रही हूँ। आपके पास इनमें से जो कोई भी सब्जी अवेलेबल हो ना, आप यूज कर सकते हो। इसमें हम डालेंगे एक टेबलस्पून ऑयल के साथ एक बड़ा क्यूब बटर। बटर से तो इसका असली मज़ा आता है। अब हम इसमें डालेंगे चॉप किया हुआ गार्लिक, चॉप किया हुआ जिंजर एंड चॉप किया हुआ ग्रीन चिली। थोड़ा सा भुनने के बाद ही, ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे। उसके बाद हम इसमें डाल देते हैं चॉप किया हुआ प्याज। अगर pav bhaji खाने का मन कर रहा है पर बनाने में झंझट लग रहे हैं ना, दिक्कत लग रही है ना, तो आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हो। मैं यहाँ पर दो टमाटर को चॉप करके इसमें डाल रही हूँ। थोड़ा सा प्याज को पिंक होने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद ही इसमें हम टमाटर डालेंगे। टमाटर अच्छे से पकने के लिए मैं यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम टमाटर को थोड़ा सा पकने के लिए छोड़ देते हैं। यहाँ पर हम कुछ स्पाइसेस ऐड करने वाले हैं। मैं यहाँ पर एक teaspoon Kashmiri red chilli powder, एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अगर मसाला नीचे चिपक रहा है ना, इसमें आप थोड़ा सा पानी ऐड कर लेना। यहाँ पर हम थोड़ा सा पानी ऐड करके मैं यहाँ पर गर्म पानी ही ऐड कर रही हूँ। तो ऐसा करने से टेम्परेचर बैलेंस रहेगा और इसे हम भून लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून भर के pav bhaji मसाला और इसे भी हम भून लेते हैं। गैस का फ्लेम हम लो ही रखेंगे। भुनने के बाद अगर आपको ज़रूरत हो थोड़ा सा पानी ऐड करने के लिए, आप इसमें पानी ऐड करके इसे अच्छे से भून लेना। अब हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून के करीब हल्दी और इसे भी हम अच्छे से भून लेते हैं। अच्छे से भूनने के बाद अब हम इसमें वेजीज ऐड करने वाले हैं। अब हम इसमें गाजर, शिमला मिर्च, आलू, बीन्स, मटर, जो कोई भी सब्जी आपके पास हो आप डाल देना। इसका मतलब ये नहीं कि आप बैंगन डाल देंगे। अगर आपके पास बीटरूट हो आप इसमें डाल सकते हो। और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इन सारे मसालों के साथ सब्जी को। दो मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे ही हम इसे पकने के लिए छोड़ेंगे। यहाँ पर हमारा सब्जी मसालों के साथ अच्छे से पक चुका है। अब यहाँ पर हम डालेंगे गर्म पानी। गर्म पानी डालने से बहुत जल्दी कुक भी होता है और टेम्परेचर भी सेट रहता है। अब हम इसमें ढक्कन लगाकर तीन सीटी आने तक रुकेंगे। मीडियम फ्लेम पे ही हम तीन सीटी आने तक इसमें रुकेंगे। उसके बाद हम इसे ऐसे ही छोड़ देते हैं जब तक इसका प्रेशर अच्छे से निकल ना जाए। उसके बाद एक स्मैशर की मदद से इसे हम अच्छे से स्मैश कर लेते हैं, जैसे कि सारे सब्जी अच्छे से घुल मिल जाए।
यहाँ पर हमारा ये हो चुका है। अगर आपको लगे कि थोड़ा सा पानी ज़्यादा है तो आप गैस का फ्लेम ऑन कर सकते हो और दो मिनट के लिए इसे फिर से उबाल सकते हो। तब तक हम बॉईल करेंगे जब तक इसका कंसिस्टेंसी परफेक्ट ना हो जाए, थोड़ा सा गाढ़ा ना हो जाए। अब हम इसमें डालेंगे फ्रेश धनिया के पत्ते। यहाँ पर हमारा pav bhaji बिल्कुल रेडी है दोस्तों। यहाँ पर हमारा भाजी तो रेडी हो चुका है, तो चलते हैं गरम गरम पाव को सेकने के लिए। बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है जो हमें चाहिए। तो चलते हैं अब पाव को सेकने के लिए। किस किस को pav bhaji बहुत ही ज़्यादा पसंद है मुझे ज़रूर कमेंट करना। अब हम लेंगे तावा। तावा में हम डालेंगे थोड़ा सा बटर। मैं यहाँ पर थोड़ा सा pav bhaji मसाला भी छिड़क रही हूँ पाव में टेस्ट आने के लिए। अब हम पाव को इस तरीके से कट करके ही इसमें रख लेते हैं और ऊपर नीचे करके इसे हम अच्छे से सेक लेंगे। अगर आपको पाव ज़्यादा सेका हुआ पसंद है आप इसे ज़्यादा सेक सकते हो, नहीं तो सॉफ्ट सॉफ्ट ही सेक सकते हो। चलते हैं अब हम pav bhaji सर्व करने के लिए। गर्मा गर्म भाजी के साथ थोड़ा सा बटर, प्याज और नींबू के साथ पाव गर्मा गर्म। आपको 10 से 15 मिनट में भाजी की रेसिपी कैसे लगा, pav bhaji कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट करना। Thanks for watching.